हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो चलिए काम करना शुरू करते हैं। bank nifty के अंदर हमें हल्का सा गैप अप देखने को मिला है और ये एक अच्छी जगह है जहाँ पे हम मार्केट के अंदर क्या कर सकते हैं, सेलिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम 51,000 का हम पुट ऐड करेंगे। 900 क्वांटिटी मैं बाय कर लेता हूँ। उसके बाद हम 900 का पुट ऐड करेंगे और यहाँ पे भी हम सेम क्वांटिटी बाय कर लेते हैं। और उसके बाद अपना निफ्टी का ले लेते हैं, चौबीस आठ सौ का पुट ले लेते हैं। इसमें क्या है, आज के दिन एक्सपायरी भी है, 1250 क्वांटिटी यहाँ पे हम बाय करेंगे। पहले तो क्या होता था, एक इंडेक्स में एक ही दिन सभी का एक्सपायरी होता तो बहुत अच्छा होता है, लेकिन अभी तो याद रखना पड़ता है कि इसका एक्सपायरी किस दिन है, किसका एक्सपायरी किस दिन है। लेकिन खैर कोई बात नहीं, धीरे धीरे याद हो जाएगा जैसे जैसे टाइम स्पेंड होगा। अभी बात करते हैं कि हमने जो पुट साइड का मार्केट के अंदर ट्रेड बनाया वो क्यों बनाया। ओवरऑल देखिए निफ्टी बैंक के अंदर हमें नज़र आ रहा है कि मार्केट में एक तेज़ी से हमें सेलिंग देखने को मिला। सेलिंग के बाद बैंक निफ्टी ने थोड़ा होल्ड किया, होल्ड करने के बाद फिर से ऊपर चला गया। इस मोमेंटम के कारण जो भी सेलर थे, यहाँ पे सेलर थे, यहाँ पे सेलर थे, उनको मार्केट क्या कर चुका है, ऐसे हिट कर चुका है। और वैसे भी क्या होता है, एक्सपायरी में मोस्टली क्या होता है, काफ़ी लोगों की पोजीशन कंप्लीट हो जाते हैं। जैसे किसी ने call लिया था एक्सपायरी से पहले, एक्सपायरी से पहले किसी ने पुट लिया था, तो एक्सपायरी दिन क्या हो जाते हैं, वो सभी एक्सपायर हो जाते हैं। तो अगले दिन कोई बना लेता है, कोई नहीं बनाता। तो नॉर्मली क्या होता है, यहाँ पे जो बाइंग सेलिंग होता है वो कंप्लीट हो जाता है। तो एक्सपायरी में नॉर्मली कंप्लीट हो गया होगा और वैसे भी मार्केट ने रिट्रेसमेंट करके क्लोज किया है, तो जो भी यहाँ पे सेल वगैरह करके बैठे थे उनको निकाल चुका है। तो फिर हमारे पास कौन रहता है, कहीं ना कहीं बायर ही रहता है। उससे भी अगर हम फर्दर जाएँ तो हमें क्या नज़र आ रहा है कि जब तक 51,000 का लेवल मार्केट क्रॉस नहीं करेगा तब तक मार्केट में हम सेलर को टारगेट कर भी नहीं सकते। तो गैप अप को देखकर, इस प्रकार के मोमेंटम को देखकर, और दूसरा निफ्टी ने कल क्या किया था, ब्रेकआउट किया था। जैसे आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे निफ्टी ने ब्रेकआउट किया था, तो यहाँ पे ब्रेकआउट था, यहाँ पे भी ब्रेकआउट देकर क्लोज किया था। तो ऐसे ब्रेकआउट को देखकर काफ़ी लोग निफ्टी के अंदर और bank nifty के अंदर भी बाइंग का पोजीशन लेकर गए होंगे। तो उन्हीं को टारगेट करने के लिए हमने क्या किया, मार्केट के अंदर सेलिंग साइड का पोजीशन बनाया और हमें रिजेक्शन नज़र भी आ रहा था। अगर नज़र नहीं आता तो फिर हमें थोड़ा सोचना पड़ता है कि मार्केट क्या करना चाहता है। रिजेक्शन वगैरह नज़र भी आ रहा था, उसके अकॉर्डिंग हमने मार्केट के अंदर काम किया है। तो अभी हम यहाँ पे वेट करेंगे और जैसे ही बायर वगैरह अपनी पोजीशन वगैरह कट करने की शुरुआत करेंगे, हमें मार्केट के अंदर ठीक ठाक बेनिफिट नज़र आना शुरू हो जाएगा। और अकॉर्डिंग टू सिचुएशन जब तक मार्केट के अंदर नीचे गिरा है तब तक हम अच्छा अच्छा प्रॉफिट देखते जाएंगे और हो सकता है बड़ा टारगेट करने का हमें मौका मिल जाए। और अगर मार्केट घूम जाता है या फिर कुछ अलग करने की कोशिश करता है तो अभी तो मेरा ऐसा कुछ है नहीं कि मार्केट ऐसा करना चाहिए, लेकिन अगर करेगा तो फिर हम देखेंगे लॉस वगैरह में कितना लेना है। आज तो हम थोड़ा ठीक ही प्रॉफिट करेंगे और ठीक ही लॉस वगैरह हो सकता है। तभी मैं रुकता हूँ, मार्केट के अंदर वेट करता हूँ, अच्छा प्रॉफिट हमें नज़र आ रहा है।
तो यहाँ पे देखिए जहाँ पे मैं अच्छा प्रॉफिट नज़र आ रहा था, मार्केट ने उसे काफ़ी ज़्यादा कम कर दिया है। कम करने में तो तकलीफ़ नहीं होता, लेकिन मार्केट क्या कर रहा है, पचास आठ सौ का एग्जैक्टली सपोर्ट ले रहा है। तो जब तक ये लेवल नहीं तोड़ता है तब तक क्लोजिंग प्राइस नहीं टूटेगा, और जब तक क्लोजिंग प्राइस नहीं टूटेगा तब तक हम मार्केट के अंदर बुकिंग वगैरह नहीं कर पाएंगे। और अगर बाई चांस मार्केट ऊपर की तरफ निकलता है तो मार्केट के अंदर क्या हो सकता है, ये लेवल का ब्रेकआउट हो जाएगा। और अगर ये लेवल का ब्रेकआउट हुआ तो फिर क्या हो सकता है, 51,000 का भी ब्रेकआउट करने में मार्केट टाइम नहीं लगाएगा। तो ऐसा तो ना ही हो तो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि वहाँ पे सिचुएशन थोड़ी सी ख़राब हो जाएगी हमारे लिए। क्योंकि ये जो बायर बैठे ना आसपास, ये तभी टारगेट मार्केट के अंदर हो पाएंगे अगर ये लेवल टूटता है। ये लेवल टूटने के बाद ज़्यादा टाइम नहीं लेगा मार्केट, फिर धीरे धीरे करके नीचे आराम से पहुंच जाएगा। तो ये लेवल टूटना ज़रूरी है, ये छोटा सा लेवल है वैसे तो, लेकिन जब तक ना टूटे तब तक बहुत बड़ा है। तो पचास आठ सौ का हम वेट करेंगे, जब ये लेवल टूट जाएगा तब जाकर हमें कुछ बुकिंग वगैरह करने का मौका मिलेगा। प्रॉफिट चल रहा है, इससे भी अच्छा चला जाता है, लेकिन जब मार्केट घूम रहा है, रिट्रेसमेंट कर रहा है, तब हमें थोड़ी सी परेशानी नज़र आ रही है कि बाई चांस ये 51,000 के आसपास पहुंच गया तो वो प्रॉब्लम सबसे बड़ी हमारे लिए हो सकती है। तो यहाँ पे देखिए हम अपनी पोजीशन में दोबारा से प्रॉफिट में आ गए हैं। मार्केट ने ब्रेकआउट वगैरह करने का कोशिश तो किया था, लेकिन ओवरऑल ज़्यादा कुछ नहीं किया। मार्केट ने जस्ट ग्रीन कैंडल बनाया और अगला ही मार्केट में रेड कैंडल बनाते हुए नीचे कहीं ना कहीं आने की कोशिश कर रहा है। तो मार्केट देखिए ओवरऑल बहुत ही ज़्यादा वोलाटाइल नज़र आ रहा है। देखिए यहाँ पे 800 से कितना अच्छा सपोर्ट लिया, डायरेक्टली मार्केट बढ़ गया। फिर देखिए 51,000 का कितना अच्छे से रेजिस्टेंस लेके आ रहा है और फिर कहीं ना कहीं उसी लेवल का मार्केट डाउन साइड का मोमेंटम करा है। तो ऐसी मार्केट में देखिए ट्रैपिंग तो बहुत हो रहा है, लेकिन क्या करें, जैसा भी हो सकता है हम अपनी पोजीशन को हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। और निफ्टी तो कहीं ना कहीं सेलिंग में ही चल रहा है, तो इसमें तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। निफ्टी बैंक ज़्यादा परेशान कर रहा है। और हमारी बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि हम पोजीशन ज़्यादा लेते ही बैंक निफ्टी के अंदर है, तो बैंक निफ्टी अगर सही नहीं चला तो हमारा जो पोजीशन है वो वैसे ही ख़राब हो जाता है। तो देखते हैं जब तक ये पचास आठ सौ का लेवल नहीं तोड़ता है तब तक तो कुछ बनेगा नहीं, लेकिन हाँ प्रॉफिट में आ गए हैं तो ये भी हमारे लिए अच्छी बात है। तो अभी रुकते हैं, वेट करते हैं मार्केट के अंदर, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए निफ्टी बैंक बिल्कुल मिडल में ट्रेड कर रहा है और ख़तरा किस बात का है कि अगर निफ्टी बैंक ने इस लाइन को क्रॉस किया तो हम ट्रैप हो गए, और अगर इस लाइन को मार्केट ने क्रॉस किया तो कहीं ना कहीं बायर ट्रैप हो जाएंगे। तो अब देखते हैं बायर जाएगा या फिर सेलर जाएगा, जो भी जाएगा अच्छे से जाएगा, फिर दोबारा से शायद ही आ पाएगा। तो ऐसा यहाँ पे कुछ हमें नज़र आ रहा है। तो जैसे ही ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन होता है उसके बाद ही हमें कुछ मौका मिलेगा। अभी तो हमें कहीं ना कहीं लॉस ही बैंक निफ्टी और निफ्टी के अंदर नज़र आ रहा है।
तो यहाँ पे देखिए निफ्टी बैंक फिर से ऊपर आ गया, 51,000 के आसपास ही ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है। अब देखिए पहले तो क्या था कि 800 का सपोर्ट था, मार्केट डायरेक्टली ऊपर गया था तो फिर से नीचे आ गया, लेकिन इसने इस बार कोई भी राउंड नंबर ऐसा कोई सपोर्ट वगैरह नहीं लिया है। यहाँ पे जो बाइंग वगैरह करे थे डायरेक्टली उनको मार्केट ने क्या कर दी, इस प्रकार के मोमेंटम में निकाल दिया होगा। तो अब अगर हम चाहें भी कि मार्केट गिर जाए तब भी गिर नहीं पाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए बायर को निकाल दिया, निकालने के बाद फिर से मार्केट बाइंग में जाने की कोशिश करा है। तो ये बहुत अच्छा पैटर्न होता है जिसमें मार्केट ऊपर ही जाता है। और यहाँ पे जो डाउन साइड के बायर थे इनको मार्केट ने हाथ वगैरह बिल्कुल लगाया नहीं, तो इनके भरोसे हमने ट्रेड बनाया था, लेकिन मार्केट 51,000 के ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और दूसरा अगर हम बात करें निफ्टी भी, तो इसने भी क्लोजिंग प्राइस को नहीं तोड़ा, तो जब तक ये लेवल नहीं तोड़ेगा तब तक बायर अपनी पोजीशन कट करेंगे नहीं। तो कोई भी बैठा हो यहाँ पे इसको मार्केट टारगेट नहीं करा और कहीं ना कहीं ऊपर जा सकता है। तो हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए, अपना लॉस वगैरह बुकिंग करना कर लेना चाहिए। वैसे लॉस ज़्यादा नहीं है, लेकिन कल देखिए हमने जो प्रॉफिट बुक किया था वो भी ज़्यादा नहीं था, तो आज हम जो लॉस बुकिंग करेंगे वो भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मार्केट में सही होते हैं गलत होते हैं वो कोई बात नहीं, लेकिन अपना जो प्रॉफिट लॉस का जो मैनेजमेंट है वो सही होना चाहिए। जितना लॉस उतना प्रॉफिट, जितना प्रॉफिट उतना लॉस अगर हम करेंगे तो मार्केट के अंदर बच जाएंगे। अदरवाइज अगर हम ऊपर नीचे करेंगे तो मेरा तो वैसे ही अपना आर आर वन बाई वन का है तो पूरा वीक ख़राब हो जाता है। तो इसलिए मैं ध्यान रखता हूँ कि ज़्यादा ऊपर नीचे ना हो, प्रॉफिट लॉस आसपास ही रहे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।